मीडिया इंडस्ट्री में एक ऐसा नाम जिसे हर कोई जानता है।
एजेंडा सबसे पहले तो जो कबीर बस्ती है मेरे वार्ड में, वहाँ पे कम्युनिटी सेंटर का रिक्वायरमेंट है काफ़ी और छोटे बच्चों की पढ़ाई के लिए वहाँ पे स्कूल खुलवाने का सोच रहा हूँ मैं। अभी लास्ट टाइम भी मैंने सोचा था बट कांग्रेस और बीजेपी का भ्रष्टाचार इतना था दोनों का मिलके कि उन्होंने कुछ काम होने ही नहीं दिया शहर में। तो सबसे पहले प्राथमिकता ये होगी कि वहाँ पे हम कम्युनिटी सेंटर बनाएं और जो बेसहारा जो ऐसा लोग हैं जो आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं उनको फ्री वहाँ पे सभी सुविधाएं प्राप्त हों।
हरियाणा के बहादुरगढ़ में नगर परिषद का चुनाव का जैसे ही ऐलान होता है, तमाम राजनीतिक पार्टी में हलचल बेहद तेज हो जाती है। और मैं आपको बता दूं, शुरुआती दौर से जैसे ही चुनाव का ऐलान हुआ, लगातार उदय भारत की पैनी नज़र हरियाणा के बहादुरगढ़ पर है और इस चुनाव को लेकर तमाम राजनीतिक पार्टियों में हलचल बेहद तेज है। इस वक्त मौजूद हूँ वार्ड इकतीस में और ये इकतीस की जनता बैठी है और आप देख सकते हैं किस तरीके से चिलचिलाती धूप में छांव का आनंद ले रहे हैं। इनसे हम बात करने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार इस बार चुनाव में क्या कुछ नया देखना चाहते हैं। क्या नाम है आपका?
सुभाष सोलंकी।
अच्छा सोलंकी साहब, चुनाव का ऐलान होते ही सभी नेता आते हैं आपके पास।
हम तो भाई शीतल इकतीस वार्ड से, ठीक है, हम उसको जिताना चाहते हैं।
अच्छा, क्यों जिताना चाहते हो?
अच्छे काम किए जी उसने।
अच्छा, चेयरमैन किसको देखना चाहते हैं?
मोनिका राठी को।
क्यों?
वो अच्छी है मोनिका राठी, भाई साहब कपूर राठी, नफे सिंह राठी।
चलिए और भी जनता हमसे उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। कुछ बुजुर्ग लोग यहाँ पर हैं, इनसे बात करते हैं। क्या नाम है चाचा आपका?
हाँ, बलबीर सिंह।
अच्छा, इस बार जो चुनाव हो रहा है, चेयरमैन का अलग चुनाव हो रहा है और आपके पार्षद का अलग हो रहा है। दो बार आपको मत का उपयोग करना, दो बार वोट करेंगे आप। किसको देखना चाहते हैं चेयरमैन और किसको अपना वार्ड परिषद?
मोनिका राठी। और ये बहुत अच्छे विचार हैं और गरीबों की सेवा करती है और अपने वार्डों पूरे शहर में शान शोभत है इसकी।
क्यों देखना चाहते हैं? अच्छा, आपका पेंशन बन गया?
हाँ हाँ जी, पेंशन बन गई।
सबसे पहले जितवाते हैं मोनिका राठी को, चेयरमैन बनाते हैं या अपने वार्ड के पार्षद को जिताते हैं या जिस भी नेता को जिताते हैं, क्या काम करवाएंगे सबसे पहले?
सबसे देश अपने पूरे बहादुरगढ़ शहर की सभी साफ सफाई और अभियान चलाती है और साफ सभी गलियां गलियां सब सभी रोड सभी की अच्छे ढंग से साफ सफाई रखती है।
चलिए आपको एक बात और बता दूं, यहाँ पर और भी जनता मेरे साथ मौजूद है, उनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार यहाँ पर क्या कुछ काम जो पिछली सरकार ने नहीं किया और अब जो राजनीतिक पार्टी के तमाम दल के नेता आ रहे हैं वो कुछ क्या करेंगे, यहाँ की जनता से जानते हैं। क्या नाम आपका भाई साहब?
इलम सिंह जी।
अच्छा, इस बार चुनाव में किसको देखना चाहते हैं?
ये नफे सिंह राठी को जी।
क्यों?
ये काफ़ी टाइम से है कि दो बार पहले विधायक भी बन चुके हैं, इन्होंने अच्छा काम करा, गरीबी को सुनने भी करी है और ज़्यादातर जैसे हमें चक्कर काटने पड़ते हैं, इससे इससे हमें कोई पासपोर्ट बनवाना हो, वैसे बनवाना हो, कुछ काम करवाना हो, उसमें सहायता करते हैं। हमें जब परेशान नहीं करना चाहते।
अच्छा, परेशान नहीं करना। सभी अपनी अपनी परेशानियां बता रहे हैं और पिछले सरकार का कामकाज भी बता रहे हैं। और भी हम लोगों से बात करने की कोशिश करते हैं यहाँ पर कि इस बार चुनाव में किसको देखना चाहते हैं। क्या नाम आपका?
मेरा नाम अशोक कुमार है जी।
अच्छा, इस बार चुनाव में किसको देखना चाहते हैं?
मैं चुनाव में इस बार किसको देखना चाहता हूँ उससे पहले मैं पिछले बोर्ड की तरफ आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा।
बिल्कुल।
जो मेरी एज 52 इयर्स है और 52 इयर्स के अंदर शायद मैंने अपने जीवन में इससे भ्रष्ट जो नगर परिषद का बोर्ड था, इससे भ्रष्ट मैंने अपनी नगर परिषद में तो कभी देखा नहीं है, क्योंकि यह जो चेयरपर्सन लेडी थी वो कांग्रेस से समर्पित थी ही, और जो सत्ता पक्ष है जो हमेशा बीजेपी का है जो सत्ता पक्ष है, इन दोनों लोगों ने मिल बांट के जो यहाँ बंदर बाट किया इस शहर का, आप लोग भी देख सकते हैं। मेरे ख्याल कोई काम तो दूर इन्होंने पूरा
अच्छा अशोक जी, इस बार फिर से वही नेता आ रहे हैं आप लोगों के बीच, क्या कुछ लेकर आ रहे हैं, आप लोग जवाब कैसे दे रहे हैं उनको?
ऐसा है, लोग अब बहुत समझदार हो चुके हैं। अब की बार उन लोगों को लोग गले नहीं लगाएंगे। और जो पूर्व में चौधरी नफे सिंह राठी हैं वो दो बार यहाँ विधायक रह चुके हैं और दो बार यहाँ चेयरपर्सन रह चुके हैं। जो उन्होंने अपने कार्यकाल में यहाँ लोगों का काम किया है और अब भी उनके पास मतलब पावर ना होते हुए भी लोगों का जो वो काम करते हैं, तो इस बार ज़्यादातर लोग हैं वो मोनिका राठी के साथ हैं। और यहाँ इकतीस वार्ड में जो हमारे भाई शीतल हैं, <clears throat> जो ये इनकी पूर्व हमारे नगर परिषद थे, उनकी मिसेज हैं, तो इन्हें इकतीस वार्ड में हमारे वार्ड में सबसे ज़्यादा समस्या क्या होती है, जब बरसात आती है तो गंदा पानी लोगों के घरों में घुसता है, डूब जाता है। लेकिन उन्होंने यहाँ एक पक्का रोड बनवा कर एक अच्छा चौड़ा नाला बनवा के लोगों की समस्याओं को मेन जो समस्या थी उसे निजात दिलवाया है।
अच्छा भाई साहब, नगर परिषद के तमाम काम होते हैं, इस दौरान क्या प्राथमिकता रहेगी कि आप जिसको जिताते हैं उससे ये काम करवाना है?
हम उससे बस नगर परिषद से लोगों की जैसे हमारे रोड हैं, पानी की समस्याएं हैं, बिजली की समस्याएं हैं, हमारे जैसे बड़े बुजुर्ग हैं उनको पेंशन के लिए इधर उधर भागना पड़ता है, तो हम आशा रखेंगे कि हमारी चेयरपर्सन है जैसे मोनिका राठी जी को सपोर्ट कर रहे हैं कि वो बड़े बुजुर्ग हैं उनके घर घर में पेंशन पहुंचाएँ, हमारी ये नालियाँ टूटे फूटे ये जो है उन सबको ठीक करे। तो हमारे को पूरा विश्वास है कि मोनिका राठी जी और हमारे ये वार्ड इकतीस से पार्षद हैं शीतल जी और हमारे वार्ड बीस से भी पार्षद हैं, इन लोग की सीट पर लड़ रहे हैं सूर्यकांत बोंदवाल जी।
चलिए हम और भी लोगों से बात करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत अच्छा बोला आपने। और आपको बता दूं यहाँ पर ये वार्ड इकतीस की वो आम नागरिक भी इसमें शामिल है जिनका किसी पार्टी पक्ष से कोई लेना देना नहीं है। इनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे कि क्या कुछ इनके प्राथमिकता रहेगी। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अजीत सिंह है, अजीत उर्फ काला।
अच्छा, इस बार चुनाव में किसको देखना चाहते हैं
हम इकतीस वार्ड से शीतल को देखना पसंद करते हैं जी।
और चेयरमैन किसको देखना चाहेंगे?
चेयरमैन हम मोनिका राठी को, क्योंकि जो उसने अच्छे काम किए हैं और सारे काम करे, सभी लोगों की समस्याएं निपटाई हैं।
क्यों? अच्छा, आपको लग रहा है कि अगर वो जीत जाते हैं तो आप लोगों की सुनेंगे, आपकी काम करेंगे?
हाँ, हमारी सुनेंगे और हमारे काम करेंगे।
तो चलिए ये थे यहाँ पर आम नागरिक, आपको बता दूं और भी लोग यहाँ बैठे हैं, इनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे और समस्या जानेंगे कि यहाँ अब तक तो हमने इनसे जानने की कोशिश करी कि वो लोग क्या काम करेंगे, जिसको भी मत का मत देते हैं ये अपना, उनके साथ क्या काम करेंगे। लेकिन मेरे साथ कुछ ऐसे लोग हैं, हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार यहाँ पर क्या कुछ काम नहीं हुआ है। क्या नाम है आपका?
श्री भगवान नाम है जी।
कहाँ रहते हैं?
मैं इधर ही वार्ड नंबर इकतीस में रहता हूँ।
अच्छा, यहाँ पर क्या कुछ काम नहीं हुआ है जो आपको लगता है कि इस बार हमें बदलाव चाहिए?
यहाँ कुछ भी काम नहीं हुआ है जी। ऐस कुछ नहीं किया यहाँ, ये पांच ईंट भी नहीं लगी यहाँ।
पिछली सरकार ने कुछ नहीं किया।
सिर्फ इस भाई ने जो वार्ड नंबर इकतीस से पार्षद हैं, इन्होंने ये रोड बनवाया था और ये नाले ठीक करवाए थे और लाइटें वाइटें लगवाई थी, अदरवाइज़ उन्होंने कुछ नहीं करवाया।
अच्छा, इस बार तो क्या बदलाव करेंगे या फिर से वही सरकार?
नहीं, इस बार बदलाव करेंगे जी।
किसको देखना चाहते?
इस बार मोनिका राठी को।
क्यों?
नफे सिंह राठी जी पहले दो बार विधायक रह चुके हैं और उनका बोलचाल, ढंग और सब काम धंधे का तरीका उनका बहुत अच्छा है। वो बहुत अच्छे तरीके से काम करते हैं।
तो आपको बता दूं, ये आम जनता तमाम जो है एक तरफा वोट का अपील कर रहे हैं कि मोनिका राठी। हम नहीं कहते हैं, UDAY BHARAT NEWS नहीं कहता है कि आप किसकी सरकार चुनो नहीं चुनो, ये आम लोकतंत्र में आम लोगों का अधिकार है, वो जिसकी भी सरकार चाहते हैं काम करवाने के लिए उनको चुन सकते हैं। लेकिन पत्रकारिता का ये भी स्पष्ट कहना है कि जिस भी वार्ड में हम लोग जा रहे हैं निष्पक्ष पत्रकारिता की मिसाल पेश करें, और वही कर भी रहे हैं। तमाम लोगों से बात करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर कि इस बार जो चुनावी तापमान बढ़ रहा है, क्या ये बदलाव चाहते हैं या फिर से वही सरकार चाहते हैं। और भी लोग हमारे साथ मौजूद है। क्या नाम आपका?
संदीप।
अच्छा, इस बार चुनाव में किसको देखना चाहते हैं?
एक बार मोनिका राठी को।
क्यों?
क्योंकि ये हमारे लिए काम अच्छे काम किए हैं उन्होंने। और हम हाँ।
अच्छे काम किए हैं।
हाँ जी।
तो और भी लोग हैं हमारे साथ, इनसे बात करते हैं। तो आपका नाम क्या है?
सुभाष।
आपसे बात हो गई, इनसे बात हो गई।
हाँ जी।
और पीछे हैं कुछ भाई साहब बैठे हैं, इनसे भी बात करने की हम कोशिश करेंगे। क्या नाम है आपका सर?
अनिल।
इस बार किसको देखना चाहते हैं?
ऐसा है जी, हम तो मोनिका राठी को ही देखना चाहते हैं।
क्यों?
ये पिछली बार जैसे कि बीजेपी बनी हुई थी, उसने कुछ काम नहीं करवाया। और मोनिका राठी और नफे जी हैं, ये अच्छे आदमी हैं और इनके साथ पहले भी जुड़े थे हम तो, और अब भी हैं, और अच्छे काम पहले भी करवाए और अब भी करवाएंगे। ना सरकार होने के कारण फिर भी इन्होंने अच्छे काम करवाए।
चलिए ये एक
गलियों के, गलियों के और कहीं भी अनजान आदमी भी आ गया फिर भी काम इन्होंने काम इनके करवाए।
चलिए एक अहम बात इन्होंने बताया है कि सरकार में ना रहते हुए भी अगर कोई काम करवा रहा है तो ये आ, लोकतंत्र का एक बहुत अच्छा हिस्सा है। आपको बता दूं कि सरकार में आप पावर में नहीं होते फिर भी अगर जनता के लिए खड़े होते तो कहीं ना कहीं आप जनता के बीच में अपनी जगह बना रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट सोनू के साथ उदय हिंदुस्तानी, UDAY BHARAT NEWS के लिए हरियाणा।
मीडिया इंडस्ट्री में एक ऐसा नाम जिसे हर कोई जानता है।